Case of bipolar disorder two. So now we will see कि बाइपोलर टू डिसऑर्डर जो है वो किस तरह डिफरेंट होगा बाइपोलर वन डिसऑर्डर से और किस तरह जो क्लाइंट है वो अपनी जो क्लिनिकल पिक्चर है वो हमारे सामने रिफ्लेक्ट करेगा। जो चाइल्ड है वो थर्टीन ईयर ओल्ड है और वो जो उसका प्रॉब्लम है जिसमें वो जो फेस कर रहा है वो डिप्रेसिव मूड है, साइकोमोटर इनहिबिशन है, इंसोमनिया है और एपेटाइट लॉस है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप ये फीचर्स देखें तो इससे आपको ये पता चलेगा कि बच्चा जो है वो डिप्रेशन की तरफ जा रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो स्कूल भी नहीं जा रहा सेवरल डेज़ अ मंथ, ठीक है। इसके साथ साथ उसका जो एडमिशन है वो साइकेट्रिक वार्ड में हुआ और उसके जो क्यों हुआ? क्योंकि उसको डिप्रेशन के सिम्टम्स आ रहे थे जो कि इम्प्रूव नहीं हुए फ्रॉम लास्ट टू मंथ्स। जब हमने बाइपोलर टू डिसऑर्डर का डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के फीचर्स को एक्सप्लेन किया था तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि मोस्टली लोग जब डिप्रेशन उनको होता है at that time they will come for the indoor admission, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। जब थोड़े दिन उसको हुए एडमिशन किए हुए तो उसके अंदर नर्वसनेस और इंसोमिया की कंप्लेंट्स जो थी वो आना शुरू हो गई और he was started to taking the anti depressant, ठीक है। और उसके बाद उसके अंदर आ, कुछ और कंप्लेंट्स आई जिसमें क्या था कि वो जो दूसरे बेड के ऊपर पेशेंट थे उनसे कहता था कि उन, उसको मसाज करें, दूसरे पेशेंट्स के साथ उसने लड़ना शुरू कर दिया छोटे छोटे मैटर्स पे और इसके साथ साथ वो वार्ड को भी छोड़ के चला जाता था बग़ैर किसी को बताए कॉफ़ी शॉप के ऊपर, ठीक है। और उसके अंदर फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ भी थे बट उसकी जो डिग्री थी वो माइल्ड थी, टॉकेटिवनेस थी, इरिटेबिलिटी थी, ठीक है। और उसको जब मना किया गया कि वो ऐसा ना करे और अगर उसने ऐसा किया तो उसको फिर वहाँ रखना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि वो वार्ड के जो थे रूल्स को उनको वो फॉलो नहीं कर पा रहा था, तो he said कि ठीक है वो खुद ही हॉस्पिटल को जो है वो छोड़ना चाह रहा है, ठीक है। तो अब उसकी वजह से क्या हुआ कि एक मंथ वो हॉस्पिटल में रहने के बाद उन्होंने उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया विद that caution कि अगर उसको दोबारा सिम्टम्स आई तो फिर उसे वो क्लोज्ड वार्ड के अंदर जो है वो एडमिट करेंगे। क्यों? क्यों इसलिए क्योंकि अगर उस वक़्त उसकी सिम्टम्स जो हैं वो ज़्यादा सवेयर हो गई, अगर तो वो ठीक हो गई, सबसाइड हो गई तो डेफिनेटली ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर उसको दोबारा करना पड़ा तो फिर क्लोज वार्ड में किया जाएगा क्योंकि जो उसकी कंप्लाइंस थी टूवर्ड्स the wards rule वो नहीं थी, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखो तो बच्चे को प्रॉब्लम क्या स्टार्ट हुआ, डिप्रेशन का, एंड then वो मूव किया किसकी तरफ, हाइपोमीनिया की तरफ। तो बाइपोलर टू डिसऑर्डर में इस किस्म की पिक्चर जो है वो आपको मिलती है। Thank you.